Hello friend, welcome to free cooking YouTube channel. Friend, आप हमारे चैनल के होम पेज से प्लेलिस्ट पर जाकर सभी cooking and baking classes classes की सभी रेसिपियां आसान तरीके से देख सकते हैं। आप हमारी सभी रेसिपी को वेट स्केल के साथ साथ 200 ml या फिर 250 ml कप सेट दोनों में से कोई से भी कप सेट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, आज हम अपने स्पेशल चाट की क्लास में स्पेशल राज कचौरी की रेसिपी आपके साथ शेयर करने आए हैं। फ्रेंड, राज कचौड़ी को घर पर बनाना बहुत ज़्यादा टिपिकल है, लेकिन आप हमारी बताई गई रेसिपी से अपने घर पर आसान तरीके से राज कचौड़ी बना सकते हैं। यहाँ पर हमने अपनी राज कचौड़ी में वैसा ही टेस्ट दिया है जैसा कि मार्केट में देखने को मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्टी और क्रंची गार्निशिंग के साथ राज कचौरी कैसे बनाई जाती है। राज कचौरी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ बारीक सूजी, मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी मैदा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब मैं अपने इन सभी इंग्रेडिएंट को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इस मिक्सचर में से फोर टेबल स्पून यानी कि हाफ कप मिक्सचर एक बाउल में कर रही हूँ, जिसकी हम पापड़ी बनाकर तैयार करेंगे राज कचौरी के अंदर की फीलिंग के लिए। अब मैं इस मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका सख्त आटा गूँथ कर तैयार करूँगी। जिस तरीके से हम मटरी बनाने के लिए आटा गूँथते हैं उस टेक्सचर के साथ आपका आटा सख्त होना चाहिए। आटा गूँथने के लिए पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक साथ नहीं डालना। ये देखिए फ्रेंड, हमने राज कचौरी के लिए डो बनाकर तैयार कर दिया है। अब मैं अपने इस आटे को दूसरे बाउल में रखकर अब मैं इसके ऊपर गीला कपड़ा रख रही हूँ। गीला कपड़ा रखने से आपके आटे के ऊपर सूखी पपड़ी नहीं आने की है। इस आटे को 10 से 15 मिनट के लिए स्मूथ होने के लिए रखना है। अब मैं अलग से निकाले गए मिक्सचर को इस बड़े बाउल में डालकर इसका आटा गूंथ कर तैयार करूँगी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी मैदा, मैं इसमें डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर, अब मैं ले रही हूँ नमक। इन सभी इंग्रेडिएंट को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल। अब ऑयल को भी मिक्सचर के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ऑयल के मिक्स हो जाने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका भी सख्त आटा गूँथ कर तैयार करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, पापड़ी बनाने के लिए हमने टाइट आटा गूँथ कर तैयार कर दिया है। अब मैं इस आटे को भी एक बाउल में रख रही हूँ। अब मैं इस आटे को ढककर पाँच से दस मिनट के लिए इसे एक साइड में रख रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, दस से पंद्रह मिनट में ही हमारा आटा स्मूथ हो गया है। अब इस आटे में से छोटी छोटी लोइयाँ तोड़कर इसकी गोल गोल बॉल बनाकर तैयार करनी है। आटे के छोटे छोटे गोले बन जाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल। इस ऑयल को आटे की बॉल्स के ऊपर चारों तरफ अच्छी तरीके से लगाना है। ऐसा करने से हमारे आटे की बॉल्स के ऊपर सूखी पपड़ी नहीं आने की है। ऑयल के लग जाने के बाद अब मैं इसमें से एक आटे की बॉल ले रही हूँ। आटे की बॉल को बेलकर मीडियम साइज की रोटी बनानी है। राज कचौरी बनाने के लिए रोटी न तो बहुत ज़्यादा पतली और न ही बहुत ज़्यादा मोटी होनी चाहिए। राज कचौरी का साइज आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा कैसा भी रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने आटे की बॉल को बेलकर एक मीडियम साइज की रोटी बनाकर तैयार कर दी है। यहाँ पर मैंने एक ट्रे ली है, ट्रे के ऊपर गीला कपड़ा रखा है पानी से निचड़ा हुआ। अब मैं इस रोटी को गीले कपड़े के ऊपर रख रही हूँ। यह टिप्स आपको ध्यान में रखना है। ऐसा करने से आपकी सभी राज कचौरी तेल में डालने के बाद फूल कर आएगी।
अब आपको अपनी इस रोटी के ऊपर एक और रखना है गीला कपड़ा। इस तरीके से आपको अपनी सभी राज कचौरी की रोटियों को नीचे वाले गीले कपड़े के ऊपर रखकर इसके ऊपर गीला कपड़ा रखना है इस तरीके से। अब मैं अपनी सभी आटे की बॉल्स की मीडियम साइज़ की रोटियाँ बनाकर तैयार करूँगी और गीले कपड़े के ऊपर रखूँगी। ऐसा करने से आपकी सभी रोटी के ऊपर सूखी पपड़ी नहीं आने की है और आपकी राज कचौरी फूलकर तैयार होएगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी सभी आटे की बॉल्स की रोटी बनाकर गीले कपड़े के ऊपर रख दी है और उसके ऊपर गीला कपड़ा रख दिया है इस तरीके से। अब मैं इन्हें पंद्रह से बीस मिनट के लिए एक साइड में रखूँगी, फिर इसके बाद मैं इन सब की राज कचौरी बनाकर तैयार करूँगी। यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, आपके दोनों कपड़े ऊपर और नीचे के पानी में निचड़े हुए होने चाहिए। फ्रेंड, हमने जो पापड़ी के लिए आटा गूँथा था वह आटा स्मूथ हो गया है। अब मैं इस आटे में से भी पापड़ी के हिसाब से छोटी छोटी लोइयाँ तोड़कर गोल गोल बॉल बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने आटे की सभी बॉल्स बनाकर तैयार कर दिए हैं। अब मैं इनको थोड़ा थोड़ा बेलकर इनकी छोटी छोटी सी रोटियाँ बनाऊंगी। जिस तरीके से पापड़ी का साइज होता है उस साइज के हिसाब से आपको इनको बेलना है। इस तरीके से मैं अपने आटे की सभी बॉल्स की पापड़ी की साइज के हिसाब से छोटी छोटी रोटी बनाकर तैयार कर रही हूँ। फ्रेंड, सभी आटे की बॉल्स की रोटी बन जाने के बाद अब मैं इसमें छेद कर रही हूँ। रोटी में छेद आपको आराम पार करना है, जिससे आपकी रोटी फूले नहीं, इसकी पापड़ी बनकर तैयार हो। ये देखिए फ्रेंड, आपको इस तरीके से सभी रोटी में छेद करने हैं। अब मैं सभी रोटियों में छेद करने के बाद तब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, पापड़ी बनाने के लिए हमने अपनी सभी रोटियों में छेद कर दिए। अब मैं इनको तेल में डालकर डीप फ्राई करूँगी। हमारा तेल गर्म हो गया, मैं इन सबको तेल में डाल रही हूँ। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। तेल में डालने के बाद अब मैं इनको सुनहरा होने तक तलूंगी। ये देखिए फ्रेंड, कुछ मिनट में ही हमारी पापड़ी सुनहरी हो गई है। अब मैं इनको तेल में से निकाल कर एक प्लेट में कर रही हूँ। फ्रेंड, तलने के बाद हमारी राज कचौरी बनाने के लिए पापड़ी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं गैस की फ्लेम को हाई कर रही हूँ, जिससे हम इसमें राज कचौरी डालकर इनको तलेंगे। फ्रेंड, राज कचौरी को तलने के लिए आपका तेल काफ़ी अच्छा तेज़ गर्म होना चाहिए। तेल के खूब अच्छा तेज़ गर्म हो जाने के बाद राज कचौरी की रोटी को तेल में डाल रही हूँ। जैसे जैसे रोटी हमारे ऊपर आएगी मैं इसको पलटूंगी। रोटी के तेल के ऊपर आते ही आपको इसे पलटना है। रोटी के पलटते ही आपको इसके ऊपर तेल डालते जाना है और आपकी कचौरी फूलकर तैयार हो जाएगी। कचौरी के फूलने के बाद अब आपको इसे अलट पलट कर दोनों साइड से आधा से एक मिनट तक लाइट गोल्डन होने तक तलना है। गैस की फ्लेम हाई रखनी है। अगर आपकी राज कचौरी फूली नहीं है तो इसका मतलब आपका तेल अभी गर्म नहीं है पूरी तरीके से। पहले आपको अपने तेल को अच्छी तरीके से गर्म करना है। जब आपके तेल में धुआं निकलने लगे तब आपको राज कचौरी वाली रोटी को तेल में डालना है। ये देखिए फ्रेंड, हमारी राज कचौरी सुनहरी रंग की हो गई है। अब मैं इसे प्लेट में कर रही हूँ। इसी तरीके से मैं अपनी सभी राज कचौरी की रोटियों को तेल में डालकर फूली फूली राज कचौरी बनाकर तैयार करूँगी। बस आपको यहाँ पर इस टिप्स का ध्यान जरूर रखना है कि आपका तेल काफ़ी अच्छा तेज़ गर्म होना चाहिए। अब मैं आपको सभी रोटी की राज कचौरी के बन जाने के बाद तब आपको दिखाती हूँ।
फ्रेंड, हमने अपनी सभी राज कचौरियों को डीप फ्राई कर दिया है। डीप फ्राई हो जाने के बाद अब मैंने अपनी गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है। अब मैं इसमें दोबारा से फूली हुई राज कचौरियों को तेल में डाल रही हूँ। अब मैं इनको दोबारा से डीप फ्राई करूँगी। ऐसा करने से हमारी राज कचौरी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी रहेगी। अब मैं अपनी इन राज कचौरियों को अलट पलट कर दोनों साइड से मीडियम फ्लेम पर डार्क ब्राउन होने तक तलूँगी। राज कचौरी को डार्क ब्राउन करने के लिए आपको यहाँ पर एक से दो मिनट का समय लग सकता है। ये देखिए फ्रेंड, एक से दो मिनट में ही मीडियम फ्लेम पर हमारी राज कचौरी का कलर डार्क ब्राउन हो गया है। जितनी ज़्यादा आप अपनी दाल कचौरी का कलर डार्क ब्राउन करोगे, उतनी ही राज कचौरी आपकी क्रिस्पी बनी रहेगी। यहाँ पर आपको अपनी गैस की हीट के अकॉर्डिंग दाल कचौरी को डार्क ब्राउन करने में एक से दो मिनट या फिर दो से तीन मिनट का समय लग सकता है। राज कचौरी के डार्क ब्राउन हो जाने के बाद अब मैं इन सबको तेल में से निकाल करके प्लेट में करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, आपको अपनी राज कचौरी का कलर इस तरीके से रखना है। इन सभी राज कचौरियों को प्लेट में करने के बाद मैं अपनी और बची हुई राज कचौरियों को तेल में तलकर डार्क सुनहरा होने तक तलूँगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी सभी राज कचौरियों को तल लिया है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमारी फूली फूली क्रिस्पी क्रिस्पी राज कचौरी बनकर तैयार हो गई है। हमारे यहाँ पर राज कचौरी और राज कचौरी के अंदर की गार्निशिंग के लिए पापड़ी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं अपनी राज कचौरी के अंदर की फीलिंग करूँगी। राज कचौरी के अंदर की फीलिंग के लिए हमने ली है क्रीमी दही, तीखी लाल चटनी, स्पेशल खट्टी मीठी इमली की चटनी, हरी चटनी और चाट के लिए स्पेशल मसाला। इन सब की रेसिपी आपको हमारे चाट मसाला की क्लास में फर्स्ट रेसिपी देखने को मिल जाएगी। इन सब का लिंक हमने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इस रेसिपी को देखना ना भूलिएगा। यहाँ पर हमने स्पेशल चाट के लिए स्पेशल चटनी और मसाले बनाकर तैयार किए हैं। दाल कचौरी की फिलिंग के लिए मैं ले रही हूँ उबले हुए काले चने। मसालेदार चने बनाने के लिए मैं इन चनों को एक बड़े बाउल में कर रही हूँ। मैं इसमें डाल रही हूँ साबुत उबले हुए मूंग। यहाँ पर मैंने चने और मूंग को नमक के साथ उबाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस। नींबू के रस को अच्छे तरीके से मिक्स करना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्पेशल चाट के लिए बनाया गया स्पेशल मसाला। मसाले को भी मूंग और चनों के साथ अच्छी तरीके से मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड, दाल कचौरी की फीलिंग के लिए हमारे मूंग और चने मसाले के साथ बनकर तैयार हो गए हैं। अब मैं अपनी दाल कचौरी के अंदर की फीलिंग करूँगी। फिलिंग करने के लिए आपको अपनी दाल कचौरी को ऊपर से थोड़ा सा तोड़ना है, यानी कि आपको इसमें एक छोटा सा होल करना है, जिससे आप अपनी दाल कचौरी के अंदर की फीलिंग आसानी से कर सकें। दाल कचौरी के ऊपर छेद करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ उबले हुए आलू। यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू के छोटे छोटे पीस कर दिए हैं। आलू आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मसालेदार काले चने और मूंग। इसकी भी क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ्रेंड, अब मैं ले रही हूँ मूंग की दाल की सॉफ्ट पकौड़ियाँ। इसकी रेसिपी आपको हमारे रेसिपी के लास्ट में देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर हमने पानी में सोक की हुई मूंग की दाल की पकौड़ी ली है। इन पकौड़ियों को डायरेक्ट दाल कचौरी में नहीं डालना है, पहले इनको दही में डीप करना है। फ्रेंड, यहाँ पर मैं मूंग की दाल की दो पकौड़ी ले रही हूँ, इनको दही में डाल रही हूँ। पकौड़ियों को दही से पूरी तरीके से कवर करके इन पकौड़ियों को रात कचौरी के अंदर डालना है। अगर आपके पकौड़े का साइज़ बड़ा है तो आप अपने पकौड़े को क्रश करके भी इसमें डाल सकते हैं। फ्रेंड, अब मैं ले रही हूँ पापड़ी, जिसको हमने बनाकर तैयार किया था।
पापड़ी को भी दही में डालकर राज कचौरी के अंदर डालना है। आप पापड़ी के दो से तीन टुकड़े करके दही से कवर करके भी राज कचौरी के अंदर डाल सकते हैं। अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ अनार के दाने। इसके बाद मैं ले रही हूँ कटे हुए अंगूर के पीसीज। आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई सा भी फ्रूट्स यूज कर सकते हैं। अब मैं ले रही हूँ दाल की पापड़ी और आलू का लच्छा। पापड़ी को क्रश करके राज कचौरी के अंदर डालना है। आप यहाँ पर एक से दो पापड़ी क्रश करके डाल सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ आलू का लच्छा। यहाँ पर मैंने हल्दीराम का आलू का लच्छा जो पैकेट में आता है वो लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ स्पेशल चाट के लिए बनाया गया स्पेशल मसाला। अब मैं इसके ऊपर बहुत सारी दही डालूंगी। दही की क्वांटिटी आपको यहाँ पर ज़्यादा रखनी है। दही डालने के बाद आपको अपनी राज कचौरी को इस तरीके से हिलाना है जिससे दही अंदर चली जाए। दही के अंदर जाने के बाद मैं इसमें दही थोड़ी सी और डाल रही हूँ। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ खट्टी मीठी इमली की चटनी। इमली की चटनी के बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ हरी चटनी। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ तीखी वाली लाल चटनी। आप तीखी वाली लाल चटनी की जगह यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ स्पेशल चाट मसाला। आप इसकी जगह नमक और भुना हुआ जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ गार्निशिंग के लिए येलो कलर के नायलॉन सेव। इसके बाद मैं डाल रही हूँ ग्रीन कलर के नायलॉन सेव। ये ऑप्शनल पार्ट है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब मैं राज कचौरी की गार्निशिंग के लिए इसके ऊपर रख रही हूँ गाजर के पतले लंबे स्लाइस। अब मैं ले रही हूँ चकुंदर के पतले और लंबे स्लाइस। इसके ऊपर मैं रख रही हूँ थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। ये देखिए फ्रेंड, फीलिंग के साथ हमारी दाल कचौरी बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड, हमने यहाँ पर अपनी दाल कचौरी की प्लेटिंग कर दी है। हमारी बताई गई रेसिपी से आपको अपनी दाल कचौरी का टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसा देखने को मिलेगा। अगर आपको हमारे स्पेशल चाट की क्लास में स्पेशल दाल कचौरी की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बराबर में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट्स को शेयर कर सकते हैं। रेसिपी को देखने के बाद आपको यह रेसिपी कैसी लगी अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड, अगर आपको अपनी दाल कचौरी के लिए सॉफ्ट मूंग की दाल की पकौड़ी बनानी है तो आपको लेनी है पानी में सोक की हुई मूंग की दाल। यहाँ पर मैंने आधा कप मूंग की दाल को रात भर पानी में भिगो कर छोड़ दिया था। मूंग की दाल का पूरी तरीके से पानी निकाल देने के बाद अब मैं इसको मिक्सर जार में डाल रही हूँ। अब मैं इस दाल में डाल रही हूँ हींग। इस दाल को बिना पानी डाले मिक्सर में घुमाना है। पकौड़ी बनाने के लिए आपकी दाल का पेस्ट गाढ़ा और दरदरा होना चाहिए। अब मैं इसे मिक्सी में घुमाऊंगी। दाल को मिक्सी में घुमाने के बाद अब आपको अपनी दाल को परात में करना है। फ्रेंड, दाल को परात में करने के बाद अब मैं इसे फेंटूंगी। दाल फेंटने के लिए आपके हाथ पूरी तरीके से क्लीन होने चाहिए। दाल को स्मूथ और क्रीमी करने के लिए आपको अपनी दाल को पाँच से दस मिनट तक फेंटना है इसी तरीके से हाथों की सहायता से। ये देखिए फ्रेंड, पाँच से दस मिनट फेंटने के बाद हमारी दाल क्रीमी और स्मूथ हो गई है। हमारी दाल पूरी तरीके से क्रीमी हुई है यानी इसके लिए आपको एक कटोरी में पानी लेना है।
उस पानी में आपको दाल का पेस्ट डालना है। ये देखिए फ्रेंड, दाल का पेस्ट पानी के ऊपर तैर गया है। इसका मतलब हमारी दाल पूरी तरीके से क्रीमी और चिकनी हो गई है। अगर आपका दाल का पेस्ट कटोरी की तली पर बैठ जाता है तो आपको अपनी दाल को थोड़ा सा और फेंटना है। अब मैं अपनी इस दाल में डाल रही हूँ बारीक कटी हुई अदरक। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसके बाद मैं ले रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब मैं ले रही हूँ साबुत जीरा। इन सबको दाल में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। दाल में मिक्स हो जाने के बाद मैं इसकी छोटी छोटी पकौड़ी बनाकर तैयार करूँगी। फ्रेंड, मिक्स हो जाने के बाद और हमारे तेल के गर्म हो जाने के बाद अब मैं मूंग की दाल की पेस्ट को इसमें डालकर छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाकर तैयार करूँगी। आपको थोड़ा थोड़ा पेस्ट लेना है और तेल में डालना है। पकौड़े का साइज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा कैसा भी रख सकते हैं। पकौड़ी को तेल में डालते समय आपको अपनी गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। पकौड़ियों के तेल में डल जाने के बाद अब आपको इन्हें मीडियम टू हाई फ्लेम पर लाइट गोल्डन होने तक तलना है। ये देखिए फ्रेंड, हमारी पकौड़ी लाइट गोल्डन हो गई है। अब मैं इनको तेल में से निकाल कर एक प्लेट में कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, आपको इस तरीके से अपनी मूंग की दाल की पकौड़ियाँ बनाकर तैयार करनी है। अब मैं और पकौड़ी के बन जाने के बाद तब मैं आपको दिखाऊँगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपनी मूंग की दाल की पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर दी है। पकौड़ियों को सॉफ्ट करने के लिए आपको अपनी इन पकौड़ियों के रूम टेम्परेचर पर आ जाने के बाद इन्हें गर्म पानी में डालना है। फ्रेंड, हमारी पकौड़ी रूम टेम्परेचर पर आ गई है। यहाँ पर मैंने गर्म पानी ले लिया है। अब मैं अपनी इन पकौड़ियों को गर्म पानी में डाल रही हूँ, जिससे पकौड़ियाँ पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाएँ। अब मैं इन्हें ढक करके एक से दो घंटे के लिए गर्म पानी में रखूँगी। ये देखिए फ्रेंड, दो घंटे हो गए, हमारी पकौड़ियाँ फूल का सॉफ्ट हो गई हैं। आपको इन पकौड़ियों का साइज़ भी दिखाई दे रहा होगा, साइज़ डबल हो गया है। अब मैं अपनी इन पकौड़ियों को पानी में से निकाल कर निचोड़ कर दूसरे बाउल में करूँगी। इस तरीके से आप हमारी रेसिपी से अपने घर पर बना सकते हैं सॉफ्ट और मुलायम मूंग की दाल की पकौड़ियाँ। ये देखिए फ्रेंड, पानी में निचोड़ने के बाद हमारी सॉफ्ट सॉफ्ट मूंग की दाल की पकौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। इस तरीके से आप राज कचौरी के लिए अंदर की फीलिंग के लिए मूंग की दाल की पकौड़ियाँ बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, टेस्टी और क्रिस्पी राज कचौरी की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड, स्पेशल चाट की अगली स्पेशल रेसिपी हम आपके साथ जल्दी ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.